तो इस बार किसान कल्याण भारी पड़ने वाला है, क्योंकि 2 जून से 2 जून की जो रोटी है उसको उसके लिए संघर्ष करना पड़ेगा, क्योंकि कल से सब कुछ महंगा हो रहा है। रेस्टोरेंट में खाना खाना महंगा हो जाएगा, यहाँ पर बिजली महंगी हो जाएगी, हर तरीके से जहाँ जहाँ पर सर्विस टैक्स लगता है सब कुछ आपके लिए महंगा होने वाला है। यानी कि आम आदमी पर अब बहुत बोझ बढ़ने वाला है कल से। तो इसके लिए अब आप बिल्कुल तैयार हो जाइए। इसी पर हम आज के एजेंडा में चर्चा करेंगे। तो अब आपको अपनी जेब हल्की करनी पड़ेगी, और क्यों करनी पड़ेगी ये आपको बताएंगे। जिस तरीके से अब किसानों के लिए कल्याण जो सेस की बात आ रही है ये लगने वाला है, इसका जो बोझ है वो आम आदमी ही उठाएगा। ये दो तस्वीरें हम आपको दिखा रहे हैं कैसे अब ये बोझ बढ़ रहा है। तो कल से आपकी जेब हल्की होने वाली है, ऐसा इसलिए क्योंकि कल से सर्विस टैक्स में 0.5% कृषि कल्याण सेस लगने वाला है। इससे सर्विस टैक्स 14.5% से बढ़कर 15% हो जाएगा। यानी कल से आपको पानी, बिजली जैसी बेसिक जो सुविधाएं होती हैं उसमें आपको पैसा चुकाना पड़ेगा। और ये सब हो रहा है किसान के नाम पर, जहां सरकार का तर्क है कि किसान का कल्याण करने के लिए जो योजनाएं बनी हैं उसके लिए फंड चाहिए और इस फंड को रेज करने के लिए आम आदमी को आगे आना पड़ेगा। अब बड़ा सवाल ये है कि आखिर किसान के कंधे पर बंदूक रखकर ये महंगे दिन क्यों ला रही है सरकार। पहले स्वच्छ भारत योजना के लिए सेस लगाया गया और अब किसान कल्याण पर। क्या हर नई योजना के लिए सरकार नया टैक्स लगाएगी? क्या योजनाओं को फाइनेंस करने का कोई और जरिया नहीं है? और दिल्ली से हमारे संवाददाता इस खबर पर जुड़ चुके हैं अनुराग चड्ढा, साथ ही साथ आर्थिक विशेषज्ञ योगेंद्र जी भी हमारे साथ जुड़ गए हैं देहरादून से। इस मुद्दे पर चर्चा करेंगे, लेकिन पहले ये रिपोर्ट देख लीजिए।
मोदी सरकार 2 साल पूरे होने के मौके पर अपनी उपलब्धियों को गिनाने निकली है। देश भर में डंका पीट रही है कि देश बदल रहा है। अच्छे दिनों का नारा अब बदल गया है और जनता भी अच्छे दिन का इंतजार कर रही है। अच्छे दिन कब आएंगे ये तो नहीं पता, लेकिन महंगाई के मोर्चे पर आपके बुरे दिन जरूर आने वाले हैं। 1 जून से आपकी 2 जून की रोटी महंगी होने वाली है। महंगाई के इस दौर में आपकी जेब पर और चपत लगने वाली है। ऐसा क्यों हो रहा है ये भी आपको बताएंगे, लेकिन पहले ये जान लीजिए कि आखिर वो कौन सी चीजें हैं जो महंगी होने वाली हैं।
मोबाइल, बिजली का बिल आएगा ज्यादा। केबल और DTH का बिल बढ़ेगा। फिल्म देखना भी महंगा होगा। इंश्योरेंस, बैंकिंग सर्विसेज होंगी महंगी। घूमना, होटल और पार्लर सर्विसेज महंगी होंगी। शादी ब्याह का बजट भी बढ़ेगा। रेल टिकट पर भी ज्यादा देना होगा। अब आपको बताते हैं कि आखिर ऐसा क्यों हो रहा है, आखिर आपकी जेब पर यह आफत आई क्यों है। दरअसल 1 जून से आपका सर्विस टैक्स 0.5% बढ़ने जा रहा है। पहले आप हर तरह की सेवाओं पर 14.5% सर्विस टैक्स देते थे, लेकिन 1 जून से ये बढ़कर 15% हो जाएगा। आपके मन में सवाल उठ रहा होगा कि आखिर ये 0.5% टैक्स क्यों बढ़ रहा है। असल में ये 0.5% टैक्स कुछ और नहीं बल्कि कृषि कल्याण सेस है। आपको याद होगा कि अपने बजट भाषण के दौरान वित्त मंत्री अरुण जेटली ने कृषि और किसानों से जुड़ी योजनाओं के लिए 5,000 करोड़ रुपए जुटाने का ऐलान किया था। इसी फंड के लिए सरकार ने 0.5% कृषि सेस लगाने का ऐलान किया था।
I propose to impose a cess called the Krishi Kalyan Cess, that is 0.5% on all taxable services, proceeds of which would be exclusively used for financing initiatives relating.
यही सेस 1 जून से लागू हो रहा है और आपकी जेब और ढीली होने जा रही है। अब आपको बताते हैं कि सेवाएं कितनी महंगी होने जा रही हैं। Rail के सफर की बात करें तो एसी क्लास के रेल टिकटों पर 1 जून से 5 से 25 रुपए ज्यादा लगेंगे। जिन्होंने पहले से बुकिंग की है उनसे टीटी वो एक्स्ट्रा चार्ज वसूलेंगे। अब आपको बताते हैं कि बैंक में लेन देन पर आपको कैसे और कितनी चपत लगने वाली है। अगर SBI में कोई सेविंग्स या करंट अकाउंट खुलने के 1 साल के भीतर बंद करता है तो उसे 600 रुपए फीस देनी पड़ेगी। पंजाब नेशनल बैंक में सेविंग अकाउंट 1 साल के अंदर बंद करने पर 200 से 500 रुपए और करंट अकाउंट पर 500 से 800 रुपए तक सर्विस चार्ज वसूला जाएगा। फिलहाल इसके लिए दोनों बैंकों में 100 से 500 रुपए तक लग रहे हैं। SMS alert सुविधा पर पहले 15 रुपए लगते थे, लेकिन अब 16 रुपए लगेंगे। SBI अब चेक बाउंस होने या वापस होने की दशा में 350 से 1550 रुपए तक पेनल्टी वसूल करेगा। अभी चेक वापसी और बाउंस होने पर SBI की पेनल्टी 100 से 500 रुपए तक है। पंजाब नेशनल बैंक में चेक वापस होने पर उपभोक्ताओं को 300 से 1500 रुपए तक पेनल्टी देनी होगी। अभी PNB 100 से 1000 रुपए वसूलता है। लॉकर के पहले 1000 रुपए लगते थे, अब 1250 रुपए लगेंगे। इतना ही नहीं, अगर आपको बैंक में पैसा जमा करना है उस पर भी आपको फीस देनी होगी। SBI में सेविंग और करंट अकाउंट होल्डर 50,000 रुपए से ज्यादा जमा करते हैं तो 30 रुपए फीस लगेगी। एक महीने में 3 से ज्यादा लेन देन करने पर 44 रुपए प्रति लेन देन होगा। अभी 1 लाख रुपए तक बिना सर्विस चार्ज के जमा कराए जा सकते हैं, लेकिन साथ ही नकदी जमा करने पर भी चार्ज लगेगा। यानी 1 जून आपकी जेब के लिए भारी पड़ने वाला है। Bureau report, India 24/7।